ठीक है, देवरिया में इसका अफसोस हम व्यक्त कर सकते हैं कि हत्या हुई, कि जान ले लेनी हो गई, अपनी बेटी को भी तो मार देता साथ में, दोनों मर जाते। बेटी भागी तो गलत नहीं थी, दूसरे के बच्चे को जान से मार। विकास मंच को आप क्या समझते हैं आप लोग? एक एक आम छोटा सा संगठन है, इतनू सा बच्चा टाइप का, और इतनू सा संगठन को चाहते हैं कि देश के कोने कोने में हम दौड़ जाए, किस सुविधा के साथ? हमें कहीं से फंड मिल रहा है सरकारी, या हम टाटा बिरला होने जा रहे हैं।
अक्टूबर गांधी जयंती सब लोग याद किए हुए हैं, लेकिन उस दिन जो जो चीज़ घटना हुई वो सोशल मीडिया पे लगातार ट्रेंड कर रहा है और इस प्रकार से घटना हुआ। एक तरफ छपरा में अंजलि के पति सूरज को मार दिया जाता है, दूसरे तरफ देवरिया में जो है नरस नरसंहार हो जाता है। तो इसी पे हम बातचीत करेंगे महिला मोर्चा से बीना मानवी जी, इनसे बात करेंगे कि आखिर अंजलि और सूरज से मिलने चली जाती है, सूरज का हत्या हो जाता है तो लेकिन देवरिया नहीं गई आप।
अच्छा एक बात बताइए, आप मुझे समझ क्या रखे हैं, या महिला विकास मंच को आप क्या समझते हैं आप लोग? एक एक आम छोटा सा संगठन है, इतनू सा बच्चा टाइप का, और इतनू सा संगठन को चाहते हैं कि देश के कोने कोने में हम दौड़ जाए, किस सुविधा के साथ? हमें कहीं से फंड मिल रहा है सरकारी, या हम टाटा बिरला होने जा रहे हैं। ठीक है, देवरिया में इसका अफसोस हम व्यक्त कर सकते हैं कि हत्या हुई, लेकिन हमारे में इतनी सक्षमता नहीं है। अगर आप मीडिया कर्मी भाई इतना मुझे उस लायक समझते हैं, हमारी टीम को समझते हैं, तो सरकार से अपील कीजिए ना, कुछ व्यवस्था दे दें। बिना व्यवस्था का तो पूरे बिहार के कोने कोने में चप्पा छाने रहते हैं, व्यवस्था मिल जाएगा तो पूरा इंडिया धूम मचा देंगे हम तो।
अच्छा, अंजलि के प्यार में क्या आपको लगा कि सूरज का हत्या जो है किस प्रकार से किया गया?
देखिए, सूरज का हत्या जो है बहुत सारे उसमें मामले हैं। एक दुश्मनी रही, ईगो, सबसे बड़ा बात इसमें ईगो है। जो एक पेरेंटल ईगो होता है कि वो ऐसे किया, हमारी बेटी को ले गया तो हम मार देंगे, जान मार देंगे। और दूसरा थोड़ा राजनीतिक मुद्दा भी है, क्योंकि वो उनकी मत, मदर जो है उप मुखिया हैं वहाँ की, गांव का राजनीतिक बहुत गंदा राजनीतिक होता है, तो ये भी एक मुद्दा निकल के सामने। और मर्डर करने वाले कौन है, जिन पे खुद आपराधिक मामले दर्जनों में हैं। तो ठीक है, अपराधी लोग तो बिहार में बाहर घूमता ही है, अच्छे लोग जेल में बंद होते हैं, अपराधी बंद कहाँ
अच्छा, आप बातचीत की होगी तो अंजलि ने क्या बताया कि मेरा पति क्या करता है,
बहुत प्यार करता है अपने पति से वो।
काम क्या करता था?
काम क्या करते वो दिल्ली में रहते थे, अपना जो भी कर रहे थे कर रहे थे। यहाँ आके अब वो राजनीतिक में उतरना चाह रहा था, थोड़ा इधर उधर युवा था, अपना दिस दैट करके अपना समाज के बीच में खड़ा रहता था लड़का।
जब से अंजलि को लेके भागा था उसके बाद क्या करता था, कहाँ रहता था?
दिल्ली में।
दिल्ली में रहता था। लेकिन उसके पिता तो बोलते हैं कि गो, गोपालगंज सिवान में रहते थे।
अब जो है, हम तो जो सुने वही जानेंगे ना। अब कौन कहाँ रहता था तो अब हम थोड़ी आ, ये सीआईडी होने जा रहे हैं भैया कि हम जांच करें उस पर। हम हम वहाँ क्यों गए थे? हम ये जांच करने थोड़ी गए थे अंजलि कहाँ रहती थी, क्या खाती थी, कैसे क्या पहनती थी, वो पता करने हम नहीं गए थे। हम देखने गए थे कि सूरज की हत्या क्यों हुई और हत्यारों की अरेस्टिंग अभी तक क्यों ना हुई।
लेकिन बिहार का गांव आज भी उतना डेवलप नहीं है कि अगर कोई अपने फुआ को लेकर भाग जाए तो उस समाज में लोग जो है उसको छोड़ देंगे।
आप कैसे कह सकते हैं फुआ है? कोई रिश्तेदारी थी नहीं उस परिवार
बिल्कुल उसके बगल की पड़ोस की फुआ थी।
तो वो तो गाँव में सब एक दूसरे को चाची मामी काकी बोलता है, तो क्या करेंगे?
बस एक घर उसके चाचा का, उसके बाद उसका घर।
नहीं, मान लीजिए दो मिनट मान ही लिए फुआ थी, दो मिनट मान लेते हैं आपकी बात को सत्य, तो इसका अंतिम निर्णय हत्या थी क्या? सूरज की जान ले लेनी हो गई, अपनी बेटी को भी तो मार देता साथ में, दोनों मर जाते। बेटी भागी तो गलत नहीं थी, दूसरे के बच्चे को जान से मार दिया, तुम इतना असर नहीं था। हुआ अगर थी मान लेते हैं। अब अंजलि के बड़े पापा, सूरज की जो पहली पत्नी थी, जो 35 साल की पत्नी थी, तो अंजलि के बड़े पापा घंटों का चैट निकल रहा था। अब कोई हम भी कह सकते थे कि अंजलि के बड़े पापा का उसके पहली पत्नी से अफेयर था।
उसके परिवार तो आरोप लगा पुलिस कार्रवाई नहीं कर रहा था, ये चैट कहाँ से निकल गया?
चैट कहाँ से निकल गया? चैट कैसे नहीं निकलेगा? बहुत चीज़, कुछ चीज़ें तो
लेकिन आपसे तो यही आरोप लगा गया ना कि पुलिस कार्रवाई नहीं कर रही है, आप थाना पे गई थी।
जो सुना पुलिस, हाँ पुलिस ने कार्रवाई नहीं की, पुलिस चैट निकालने का काम कर रही है, पुलिस अपराधियों को पकड़ने का, देखिए दूसरी दिशा में पुलिस इस केस को ले जा रही है, मतलब उसकी पहली पत्नी तक पहुंचने के लिए, भाई अपराधी भाग के तब तक कहाँ से कहाँ चल जाएगा, इंडिया पार हो जाएगा, तुम पहले अपराधी को पकड़ो।
अपराधी भागा कहाँ? अपराधी तो न्यूज़ चैनल पे आके वीडियो दे रहा है कि हम क्यों मारे, कैसे मारे, क्यों बा, क्या बातचीत हुआ, वो सब बता रहा है।
तो देख रहे हैं ना गुंडा राज, देख रहे हैं ना कि एक अपराधी हत्या करके न्यूज़ चैनल में बैठ के अपने आप को जस्टिफाई कर रहा है। यही है हमारा बिहार का प्रशासन, यही है लॉ एंड ऑर्डर।
अच्छा, आप गई थी छपरा तो वहाँ गोली भी चला,
नहीं, मेरे सामने नहीं चला था, लेकिन हाँ मुखिया जी ने कहा कि हाँ गोली चली थी, पत्रकार भाइयों ने कहा कि गोली चली थी, तो क्या वो लोग झूठ बोल रहे होंगे?
लेकिन हम वहाँ बैठे थे, हल्ला हुआ, गोली चली, लेकिन हमको तो आवाज़ नहीं सुनाई दिया था।
तो नहीं दिया तो हम भी नहीं थे, हम कैसे उस पर बोले चली कि नहीं चली।
चलिए, तो ये थी हमारे साथ बीना मानवी जी, जो कि गई थी छपरा और अंजलि से मिली और हमेशा जाते रहती है, महिलाओं की बात करती है, महिलाओं के न्याय के लिए जो है आवाज़ उठाते रहती है। और हम भी चाहेंगे कि अंजलि को भी न्याय मिले, लेकिन बाकी आप लोग क्या सोचते हैं इस वीडियो के माध्यम से कमेंट में ज़रूर बताएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। जय हिंद, जय बिहार।